नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। एक सबसे बड़ा सवाल जो निश्चित तौर पर अमेरिका को परेशान कर रहा है वह है अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में चीन का बढ़ता हुआ कद। जिस तरह से शी जिनपिंग ने रूसी राष्ट्रपति पुतिन के साथ मुलाकात की और 12 सूत्री प्रस्ताव दिया, यूक्रेन युद्ध में शांति की राह खोलने की कोशिश की, वह यह बता रहा है कि एक के बाद एक चीन अपने दांव बहुत मजबूती से चल रहा है और इसका असर निश्चित तौर पर अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति पर पड़ रहा है और गहरा पड़ रहा है। खास तौर से जिस तरह से इस 12 सूत्री प्रस्ताव की आलोचना की अमेरिका ने, नेटो ने और तमाम पश्चिमी देशों ने, जिस तरह से हड़बड़ाहट में उन्होंने कहा कि रूस जब तक पीछे नहीं जाएगा तब तक शांति की वार्ता नहीं होगी, और ठीक उसी समय यूक्रेन में जापान के राष्ट्रपति पहुंचे। ये सारा का सारा दृश्य बहुत कुछ कह रहा है कि चीन लगातार दावेदारी मजबूत कर रहा है और शांति की राह दिखाते हुए उसने साबित किया कि सिर्फ सऊदी अरब और ईरान को ही नहीं, दरअसल वह रूस और यूक्रेन को भी मिलाने, साथ बैठाने के पक्ष में रास्ता खोल सकता है। इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, अभी दुनिया ने देखा अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में एक बहुत बड़ा परिवर्तन या यूं कहिए कि बड़ा घटनाक्रम हुआ, जहां पर चीन के शी जिनपिंग पुतिन से मिले यूक्रेन को लेकर। यही जो नक्शा दिखाई दे रहा है, इसमें शांति की रास्ता दिखा, देखने के लिए मिले। क्या असर आपको लगता है इसका दुनिया की राजनीति पर, दुनिया की कूटनीति पर पड़ने वाला है?
देखिए, एक बात तो है कि यहाँ पर अभी युद्ध चल रहा है, इसको लेके जो प्रपोजल्स, जो प्रस्ताव उन्होंने पेश किया है शांति के लिए, वो करीब दो हफ्ता पहले आ चुका है। और इस पे रूस की क्या रिस्पांस रही और यूक्रेन या वेस्ट की क्या रिस्पांस रही, ये देखने की विषय है आज। तो इसमें साफ है कि रूस ने कहा कि इस रास्ते, इन बेस, इस बेसिस पे शांति बात की बातचीत हो सकती है, पर इसमें कोई निष्कर्ष नहीं दिया गया था। इस पर प्रपोजल्स ऐसी बनाई गई थी कि ऐसे बिंदु है जिसके आधार पर बातचीत शुरू हो सकती है, कहाँ खत्म होगी वो तो बिल्कुल अलग बात।
चर्चा के बिंदु प्रस्तावित किए गए।
तो इसमें जो मुख्य चीज था, क्या जो इस वक्त जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसको बरकरार रख के क्या युद्ध विराम हो सकता है और उसके साथ साथ क्या शांति की बातचीत हो सकती है, ये सवाल है। और अमेरिका, नेटो के जो और मित्र हैं उनके चाहे यूके हो, चाहे जर्मनी हो, चाहे पोलैंड हो, जो नए मित्रों में से हैं, तो सबने कहा है नहीं, रूस को पूरा इसको खाली करके पीछे जाना पड़ेगा, तभी बातचीत हो सकती है।
जी। हम्म।
तो ये तो डॉनबास लेके बहुत सालों से लड़ाई चल रही है। वहाँ की जनता ने, वहाँ के यूक्रेन जब ये घोषित किया था कि रूसी भाषा नहीं चलेगा, रूसी आइडेंटिटी को एक तरह से ख़त्म करने की बात की थी, तब जो वहाँ पर मिन्स्क की अकॉर्ड जो उसके हुआ था बाद में, तो मैदान अपराइजिंग के खिलाफ इन्होंने हथियार उठाए थे।
एकॉर्ड था।
तो पहले डॉनबास रीजन में इस इलाका जो कह सकते हैं कुछ हद तक उन्होंने मुक्त किया था, और मिन्स्क की अकॉर्ड्स में ये था कि यहाँ पर जो इन ये दो प्रांत है उनके डॉनबास रीजन की, डोनेस्क और लुगांस्क, दोनों में सेल्फ क्या डिटर्मिनेशन होगा, वोट होगी, बातचीत थी, और पर वो कभी कामयाब नहीं हुई, अब जानते ही हैं।
हम्म। जी।
तो अभी चीन का प्रस्ताव यह है, आगे वहाँ पर से बढ़ चुके, क्रीमिया बहुत बहुत पहले ही रूस उस कब्जा कर चुके थे।
जी, क्योंकि हाँ, इस क्रीमिया इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो वेस्ट है, पश्चिमी देश, उन्होंने बारह सूत्री में ये भी कहा है कि तब तक वार्ता नहीं होगी जब तक रूस क्रीमिया तक पीछे ना हटे।
हालांकि अमेरिका के कुछ मुख्य ऐसे व्यक्ति हैं, उन्होंने कहा क्रीमिया थोड़ी बात की बात है, बट इतना तो वेकेट करना ही पड़ेगा, क्रीम
हम्म। यानी कि ये जो गुलाबी हिस्सा है, जो जहाँ पे अभी ची रूस का कब्जा है, वो सब छोड़ने की बात है।
कब्जा है इस वक्त है छोड़ने के। तो ये सवाल ये है, क्या सचमुच युद्ध विराम शांति का बेसिस नहीं बन सकता है? अगर हम देखें तो पहले पैलेस्टाइन को देख लीजिए, सन सैंतालीस में यूनाइटेड नेशंस की वो लकीर थी जो ग्रीन इलाके है, वो पहले हाँ फिलिस्तीन इलाके में होगा, अड़तालीस की थी, फिलिस्तीन आपका वो पैलेस्टाइन का होगा, यूएन प्लान जिसको कहते हैं।
जी। हम्म। ये वाले। जी। हम्म।
और इसके बाद जंग जो हुआ उससे क्या हुआ, उनचास में ही ये हो गया था। और इसके बाद सन सैंसठ में आप देख सकते हैं पैलेस्टाइन का जो हिस्सा है घट के इतना हो जाता है और गाजा का बीच में देखिए दूरी कितना बच जाता है।
जी। जी। हम्म।
इसके बाद अगर देखें
अभी की हम देखें पिछले साल तक का।
पिछले जो अभी सैंसठ के बाद से हुआ है, लगातार वहाँ पर उनकी सेटलमेंट्स बढ़ी है। सेटलमेंट बढ़ के अब ऐसा हो गया कि फिलिस्तीन की इलाके ऐसे बन गए कि एक दूसरे से उनकी तालमेल भी करना मुश्किल है, उनका यातायात एक एक जगह से जाना आना ये भी बहुत मुश्किल है, आपको चेक पॉइंट्स से गुजरना पड़ता।
हम्म। तो यहाँ लेकिन इसका इस इसका क्या जुड़ाव है जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं बारह सूत्री से?
मैं इसीलिए इसीलिए बात कर रहा हूँ कि 67 की जो थी वो भी लाइन ऑफ़ कंट्रोल के आधार पर बनाई गई थी। यूनाइटेड नेशंस से कहा जहाँ पर आप हैं वहीं आप पर रहिए, सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन थी। तो पहले भी ये निष्कर्ष में पहुँचे हैं कि शांति की बातचीत बाद में करेंगे, युद्ध विराम करें, इसके बाद शांति की बातचीत करेंगे। और अब जानते हैं करीब 92 93 में जाके कैंप डेविड एग्रीमेंट वगैरह जो होता है बहुत बाद में होता है। तो ये सिर्फ़ पहले फिलिस्तीन की बात नहीं, अगर आप देखें नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया के बीच में थर्टी एट्थ पैरेलल जिसे कहते हैं, इसके लगभग यहाँ पर जो युद्ध विराम की लाइन खींची गई थी 1953 में, यथास्थिति चाइना रूस की सहायता से नॉर्थ कोरिया लड़ाई कर रहा था, साउथ के कोरिया अमेरिकन फोर्सेस वहाँ पर मौजूद थे।
हम्म। कोरिया का हम्म।
तो उस लड़ाई में थर्टी एट्थ पैरेलल के लगभग बाउंड्री जो बनाई गई है वो सीज फायर लाइन है। आज भी कोई शांति समझौता नहीं है।
शांति समझौता नहीं।
तो ये नहीं है कि दुनिया में पहली बार ऐसा होगा कि शांति समझौता बाद में सीज फायर करे, बातचीत शुरू करे। यही चीन का कहना है कि ये से शुरू तो करे बातचीत। और ऐसा नहीं है कि यूक्रेन में भी नहीं हुआ ये पहले। पहला जो दो महीना था, दो ढाई महीने में रशिया और यूक्रेन में बीच बीच में बातचीत भी चल रही थी, लड़ाई भी चल रही थी। और उस वक्त लगा था कि शायद समझौता हो जाएगा।
हम्म।
मैं, मुझे याद है कि फाइनेंशियल टाइम्स के हेडलाइन था कि पंद्रह सूत्री पेश किया एक पीस प्लान रशिया ने, उसमें तेरह में समझौता हो गया, सिर्फ़ दो बचा, बातचीत हो रही थी।
जी। जो बेलारूस में बैठक हुई थी। हाँ।
तो उसके बाद वहाँ पर यूके का प्रधानमंत्री पहुँचे, बोरिस जॉनसन पहुँचे, और इसके बाद अमेरिका ने कह दिया कि इस पीस प्लान को हम कतई समर्थन नहीं करेंगे, आप जाएँगे तो आपको कोई पैसा वैसा सामरिक सहायता नहीं मिलने वाला है।
जी।
तो यूक्रेन पीछे हट गया। इसके बाद में कोई बातचीत आज तक नहीं हुई। तो ये कहना युद्ध विराम करे, बातचीत करे, दुनिया के एक बहुत बड़ा हिस्सा इसका सहमति, इससे सहमत होगा, क्योंकि उनको मालूम है कि बहुत सारे ऐसे लड़ाई हुई है जिसमें युद्ध विराम से शांति की बातचीत शुरू होती है।
जी। जी।
पर यहाँ पर अमेरिका और नेटो ताकतों का जो कहना है कि रूस के इस लड़ाई में रूस को शिकस्त देना यह ज़रूरी है।
जब तक उसको खत्म हाँ जब तक उसको खत्म नहीं करेंगे पूरा पीछे हटाएँगे नहीं तब तक कोई वार्ता नहीं होगी।
उनका पीछे पीछे हटाने से भी इतना मतलब नहीं है, रूस को विध्वस्त करना है इकोनॉमिक तौर तरीके से, इकोनॉमी के आधार पे वो कर ही चुके हैं, बहुत सारे सैंक्शंस लगा चुके हैं। इसके बाद युद्ध अगर चलाएँगे तो उस पर बहुत सारे रसद लगता है, बहुत सामान लगता है, उत्पादन लगता है, पैसा खर्च होता है, इंसान की जाने जाती है।
जी। जी।
रूस में भी मरे हैं काफ़ी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
यूक्रेन में काफ़ी ज़्यादा मरे हैं, पर रूस में भी मरे हैं। तो रूस को ब्लीड करना और ऐसा एक परिस्थिति पैदा कर देना कि पुतिन अनपॉपुलर हो जाए और रूस की ऐसी हालत बना देना कि वो किसी भी तरह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे खड़ा ना हो पाए, ये उनका मकसद है।
हम्म। वापस खड़ा हाँ खड़ा ना हो पाए।
इसीलिए जो मैं कई बार कह चुका हूँ, fight Russia to the last Ukrainian.
जी हम्म।
<laughs> आखिरी यूक्रेनियन तक वो रूस के खिलाफ संघर्ष करने के लिए, जंग चलाने के लिए राजी है।
जी। क्योंकि देखिए एक चीज बहुत अहम मुझे और दिखाई देती है, आपने सैंक्शंस की बात कही, ये एक नक्शा है जो ये बताता है कि दुनिया के बाकी देश जो ये चाहते हैं, जो चीन ने भी कहा, बारह सूत्री जो प्रस्ताव दिया उसमें उन्होंने बॉर्डर क्रॉस करने के पक्ष में नहीं कहा कि यूक्रेन पर जो बॉर्डर क्रॉस करके रूस की सेना गई उसके समर्थन में वो नहीं खड़े हुए, दुनिया के कई देश नहीं खड़े हुए। लेकिन जब बात हुई कि सैंक्शन लगाना है तो देखिए ये जो नक्शा है विश्व का, ये बहुत कुछ कह रहा है कि सिर्फ इतने देश जो हमने लाल में दिखाए हैं सिर्फ वही रूस पे सैंक्शंस के पक्ष में थे, बाकी अभी भी पक्ष में नहीं है।
बहुत अहम मुद्दा ये है कि बहुत सारे मुल्क ये कहेंगे कि जो इंटरनेशनल बॉर्डर्स अभी हैं उसको विरोध आप कर रहे पर उसको मिलिटरीली डिस्टर्ब ना करें। तो इसीलिए काफ़ी देशों ने आपने देखा होगा कि रूस के खिलाफ यूनाइटेड नेशंस में भी वोट दिए हैं, पर सैंक्शंस लगाने के वो कतई सहमत नहीं है, क्योंकि उनको लगता है कि इसमें जंग बढ़ाने की बात है और हमको सबको समेटने की बात है, पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इंटरनेशनल बॉर्डर्स की रिस्पेक्ट होनी चाहिए, ये वो मानते हैं। और चीन भी, क्योंकि उनके पास भी ताइवान जैसा इशू है, तो इसीलिए चीन भी इस चीज़ को मानता है।
जी।
तो इसमें रूस के साथ मतभेद है, पर इस मतभेद को शांति में रुकावट ना पैदा करे, यही चीन की मूल प्रस्ताव रही है। और वही प्रस्ताव जो है, अगर हम देखें दुनिया की ज़्यादातर मुल्क उसको समर्थन करेंगे। और यही आज के तारीख पे एक बहुत बड़ा आ, मैं कहूँगा सवाल दुनिया में खड़ा हुआ है कि देश देश जितने सारे देश है वो क्या सिर्फ अमेरिका और वेस्ट की
जी।
जो लाइन होता है उसी को मानेंगे या दूसरे देशों की भी सुनने के लिए तैयार है। अब हम एक ऐसे स्थिति में जा रहे हैं जिसको कहें मल्टीपल सेंटर्स ऑफ पावर होंगे, जैसे भारतवर्ष भी होगा, चीन भी होगा, रूस भी रहेगा।
हम्म।
रूस मामूली ताकत नहीं है, उसने दिखा दिया अभी,
जी। इतनी जल्दी, हाँ, एक साल से ऊपर हो गया युद्ध चलते हुए वहां पर।
और उनकी उस इकोनॉमी,
और अब तो मुझे लगता है दुनिया में भ्रम भी नहीं है कि ये युद्ध जो है रूस और यूक्रेन के बीच है, क्योंकि हम तो शुरू से कह रहे हैं कि नेटो इसमें मुख्य ताकत है, लेकिन अब तो दुनिया देख रही है जिस तरह का समर्थन है। तो
बिल्कुल सही बात है कि लड़ाई हो रही है यूक्रेन पे, यूक्रेन की लोग लड़ रहे हैं और उसके पीछे अमेरिका की और नेटो फोर्सेस की पूरी ताकत है। उनके सिर्फ रसद नहीं दे रहे, आर्म्स वेपन्स पैसा नहीं दे रहे, उसके साथ साथ ये भी साफ है, यूक्रेन के लोग कह चुके हैं, यूक्रेन के सीनियर ऑफिसर्स कह चुके हैं कि हम जो भी बमबारी करते हैं, जो हम मिसाइल्स दागते हैं रूस के जो फोर्सेस के ऊपर, उसका पूरी कंट्रोल जो है नेटो के हाथ में है, क्योंकि वो देखते हैं उनकी सैटेलाइट से, दूसरे एवॉक्स उनकी जो एयरक्राफ्ट है उससे रूस के ऊपर उनकी छानबीन दृष्टि रहती है, छानबीन करते हैं और बताते हैं कहाँ हिट करना है, कोऑर्डिनेट्स वहाँ से आता है और हम तो सिर्फ बटन दबाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो ये तो उस पर शिरकत करने की तो बात तो आ ही गई है।
हम्म हम्म। जी।
इस वक्त जो थोड़ी सी खतरनाक बात चल रही है, जो कि पुतिन ने कहा है कि डिप्लीटेड यूरेनियम शेल्स भी यूके ने दिया है, उसकी टैंक्स जो जाएंगे, चौदह खैर टैंक्स मेरे ख्याल से उधर है, उसमें डिप्लीटेड यूरेनियम शेल्स की उसमें जो उनके दागते हैं, कमान जो दगता है दागता है वो उसमें होगा।
जी। हम्म।
तो डिप्लीटेड यूरेनियम की वो रेडियो एक्टिव कम है, बहुत कम है, पर उसकी अगर हिट होता है तो वो उसका जो क्या कहेंगे वेपोराइज करता है, तो वे, उसका पार्टिकल्स आपका नाक से आपके फेफड़ों में चला जाता है, तो उसका काफ़ी बुरा असर पड़ता है।
हम्म। सीने में जाता है तो।
और ये इराक में काफ़ी इस्तेमाल हुआ है और बड़े पैमाने पे बर्थ डिफेक्ट से लेकर कैंसर वगैरह की बीमारी वहाँ दिखी है, तो उस पर काफ़ी शोध हुआ है।
हम्म। मतलब इटली तक ने माना कि इस तरह की चीजें हुई हैं,
हाँ, उसके उसकी आर्म फोर्सेस में बहुत चर्चा चल रही है, क्योंकि उनकी सोल्जर्स जो शामिल हुए उनके जो कैंसर से लेकर बहुत सारी बीमारी बढ़ी है, उसके लिए वो डिप्लीटेड यूरेनियम शेल्स को भी उसको दोषी ठहराते हैं।
चर्चा चली थी। हम्म।
तो ये चीज़ें पुतिन ने कहा है, जो थोड़ा सा खतरे की घंटी है, ये कहा है कि ये आप न्यूक्लियराइजेशन ऑफ द कॉन्फ्लिक्ट कर रहे हैं, अब इसीलिए ये एक और एक लाइन आप क्रॉस कर रहे हैं, तो उसका जवाब क्या होगा वो अलग बात है। पर खतरा दुनिया के लिए ये है कि दोनों नेटो रूस दोनों के पास न्यूक्लियर हथियार है।
न्यूक्लियर हथियार है।
अगर वो न्यूक्लियर टर्न लेता है तो दुनिया नहीं बचेगा।
जी।
और अब जो लगता है कि जिसको कहेंगे दांव पे चढ़ाना, एक दांव नहीं चला तो और एक दांव, ये जो नेटो का राजनीति कूटनीति कह रहे हैं, तो वो दुनिया के लिए बहुत बड़ा खतरा है।
हम्म। हम्म। खतरनाक मोड़ ले रही है। एक और चीज की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहूंगी कि बारह सूत्री प्रस्ताव तो आया ही चीन की तरफ से, लेकिन एक और समझौता जो हुआ है वो भी बहुत अहम है, रूस के लिए भी और चीन के लिए भी, और उसका ताल्लुक इस नक्शे से है। इस नक्शे में जिस तरह से चीजें बताई गई हैं, क्योंकि चीन ने कहा कि वो 50 billion cubic metre natural gas रूस से लेगा, साइबेरिया टू करके जगह उन्होंने बताई कि वहां से पहले से लाइन है, एक और लाइन आएगी। तो ये मुझे लगता है रूस को एक राहत देने वाली बात है, क्योंकि यूरोप के प्रति जो जाति है वो एक पहले से विवाद में और संकट में घिरा हुआ है यूक्रेन से।
देखिए, इसमें दो चीज जुड़ा हुआ है। एक तो है चीन, उसको तेल और गैस की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि वो तेल और गैस काफ़ी इंपोर्ट करता है, बाहर से लेता है।
जी।
वेस्ट एशिया से जब आता है, ये पूरा एशिया से घूम के और यहाँ से इसको समुद्री रास्ते से यहाँ लाने की ज़रूरत पड़ती है।
समुद्री रास्ते से।
और यहाँ पर जब जाता है तो उसमें भी काफ़ी मिलिट्री अटैक होने का संभावना होता है। उसमें बहुत नैरो स्ट्रेट्स है जिसके अंदर से बड़े बड़े जहाज़ों को निकालना पड़ता है। तो एक पैसा काफ़ी वक्त लगता है, पैसा लगता है। और दूसरी बात उसमें सामरिक मिलिट्री अटैक्स भी होने का आसानी रहती है। तो अगर साइबेरिया से ये आता है, यमाल जो है साइबेरिया में है, बहुत बड़ा गैस और ऑयल फील्ड्स है, काफ़ी तेल है, गैस है, दोनों ये यहाँ से लाने की बातचीत चल रही है।
जी।
और ये गैस पाइपलाइन खास तौर से जो आएगी, पावर ऑफ साइबेरिया टू की जो बात हो रही है, तो वो यहाँ पर पावर ऑफ साइबेरिया जो पाइपलाइन ऑलरेडी उनकी चलती है उसे कनेक्ट करने की भी बात हो रही है।
जी।
तो इससे चीन को एक बहुत बड़ा स्रोत मिल जाएगा गैस और तेल की भी। तेल में साखलीन वन टू की जो बात हो रही है, ये रूस के अंडर में है ये आइलैंड्स, इस पे भी जापान के साथ विरोध है, पर इस वक्त तो साखलीन वन टू रूस के पास है और जाने वाला नहीं है।
जी। रूस के पास है।
तो यहाँ इनकी भी ऑयल फील्ड्स डेवलप करने की बात है, तो इसकी भी बड़े आसानी से चाहे सामुद्रिक रास्ते से हो या चाहे दूसरे रास्ते से हो, यहाँ लाने की संभावना है। तो इसमें चीन की जो कमी है तेल और गैस की, रूस का जो सरप्लस है तेल और गैस की, दोनों एक दूसरे को परिपूरक मान देखते हैं, वो एक दूसरे को परिपूरक देखते हैं, कॉम्प्लीमेंट देखते हैं।
हम्म।
तो इसीलिए इसका अहमियत रह रूस के लिए ये है जो आपने कहा, जो वहाँ पे लूज करेगा, लूज करेगा,
इस इस इलाके से जो उसको नुकसान हो रहा है वो उस इलाके में उसको
सिर्फ उस इलाके से सिर्फ पूर्ति ही नहीं करेगा, चीन दुनिया के सबसे बड़ा इंपोर्टर है। तो इसीलिए चीन से एक इतना बड़ा एक्सपोर्टर जो रूस है उसको अगर कनेक्ट कर पाए, दोनों के लिए बहुत बड़ा लाभ है।
जी।
तो यह चीज़ जो है एग्रीमेंट भी रूस के साथ बहुत दिन से बात चल चल रही थी, तो एक चुक्ति उन्होंने साइन किया, एग्रीमेंट साइन किया।
एग्रीमेंट हो गया, एक साइन हो गया। जी शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ दिखाई देती है अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में कि अमेरिका, नेटो देश जो कुछ भी करते हैं, युद्ध करते हैं, देशों को बर्बाद करते हैं, चाहे इराक हो, अफगानिस्तान हो, सीरिया हो, लीबिया हो, वह सब कुछ जायज होता है। सब कुछ उनके हिसाब से जब तक चलता रहता है, वहां पर मानवता पर खतरा नहीं मंडराता। लेकिन आपने देखा कि किस तरह से हमने नक्शे के जरिए दिखाया कि फिलिस्तीन को तबाह कर दिया गया, छोटे-छोटे इलाके में बांट दिया गया और तब भी कहीं से भी बड़ा हंगामा नहीं खड़ा होता, शांति की बात पे कोई रुकावट नहीं आती। फिर सवाल बहुत तीखा और साफ है कि आखिर क्यों यूक्रेन युद्ध को समाप्त करने या वहां पर शांति की शुरुआत करने के लिए जो प्रस्ताव आ रहे हैं उनको सिरे से खारिज करके क्या अमेरिका और नेटो पूरी दुनिया को युद्ध में झोंकने की साजिश रच रहा है? यह सवाल हमारे और आपके जिंदगी से जुड़ा हुआ है। लिहाजा हमारे साथ नजर बचा बनाए रखिए, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।